नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Mehra classes में। तो Supreme court ने एससी और एसटी के लिए एक अहम फैसला सुनाया है और भारत सरकार इसको लागू करती है या नहीं करती है, इसके रिगार्डिंग आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों चलते हैं हम आगे की ओर और, और आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट जरूर करना चाहेंगे, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो हम चलते हैं आगे की ओर। तो जहाँ पर हम देख सकते हैं कि संविधान में SC st के लिए क्रीमी लेयर का प्रावधान नहीं, Supreme court के फैसले पर बोली सरकार, जो कि कल फ्राइडे को इस मीटिंग हुई थी इस पर, और इसमें बताया गया है कि सरकार की ओर से कहा गया है कि SC st को सरकारी नौकरियों और उच्च शिक्षण संस्थाओं में प्रवेश के लिए आरक्षण मिलता है, जिसमें ओबीसी की तर्ज पर क्रीमी लेयर का प्रावधान करने का कोई विचार नहीं है। मतलब अभी जो क्रीमी लेयर का जो प्रावधान है वो ओबीसी के लिए है, मतलब जिनकी फैमिली इनकम आठ लाख से कम है तो वो इस कैटेगरी में आ जाते हैं और इसका एक सर्टिफिकेट बनता है, उस सर्टिफिकेट के तहत वह क्रीमी लेयर में आ जाते हैं। और ऐसा ही जो नियम है वो SC st एक्ट के अकॉर्डिंग इसमें बताया गया था। Supreme court ने इस पर फैसला भी दिया है, लेकिन सरकार ने इस पर एक आश्वासन दिया है और कहा है कि संविधान में SC st के लिए क्रीमी लेयर का कोई प्रावधान नहीं है, क्योंकि उनको आरक्षण पहले से ही मिलता है। केंद्र सरकार ने शुक्रवार को यह साफ कह दिया है कि अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए क्रीमी लेयर का प्रावधान करने का विचार नहीं है। सरकार की ओर से कहा गया है कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति वर्गों को सरकारी नौकरियों और उच्च शिक्षण संस्थाओं में प्रवेश के लिए आरक्षण मिलता है, जिन जिसमें अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी की तर्ज पर क्रीमी लेयर का प्रावधान करने का कोई विचार नहीं है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में शुक्रवार शाम हुई केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में यह निर्णय ले लिया गया है। इसके बाद सूचना और प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव ने बैठक के बाद संवाददाता से सम्मेलन को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा है कि मंत्रिमंडल में आरक्षण के संबंध में Supreme court के हाल में आए आदेश पर विचार से चर्चा की। उन्होंने कहा है कि इस दौरान एससी की ओर से आरक्षण के प्रावधानों के संबंध में दिए गए सुझावों पर भी बातचीत हुई। उन्होंने कहा है कि बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के संविधान में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के आरक्षण में क्रीमी लेयर का कोई प्रावधान नहीं किया गया है, तो इसीलिए सरकार इसको लागू नहीं करेगी और हो सकता है कि Supreme court इस फैसले को वापस ले सकती है। तो अभी इसके रिगार्डिंग वैसे ये जो रूल्स मतलब जो फैसला सुनाया गया है वो इस पर लागू तो नहीं होगा। अब इसको वापस कब तक लेती है Supreme court, वो हम जब भी इसके रिगार्डिंग कुछ भी अपडेट आती है तो वो चैनल के माध्यम से आप तक जरूर पहुंच जाएगी। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही है। फिर से मिलेंगे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।